हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज हम फिर आपको इस कक्षा में ले चलते हैं, कक्षा आठ और क्वेश्चन नंबर सेवन। पहले छह क्वेश्चन हम पहले वीडियो में कर चुके हैं और आज ये सातवां क्वेश्चन है। देखिए हम कैसे आपको समझाते हैं। सेवंथ क्वेश्चन है, एक विद्यालय में कक्षा आठवीं के सभी विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में दो हजार चार सौ एक रुपये दान में दिए। प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने ही रुपए दान में दिए जितने कक्षा में विद्यार्थी थे। कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। इस तरह के क्वेश्चन में आपने क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। इस तरह के कुछ क्वेश्चन और भी बने हुए हैं, जैसे आर्मी बैंड है, आर्मी की एक टुकड़ी चल रही है, एक पंक्ति में उतने ही सैनिक हैं जितने पंक्तियों की संख्या है, इस प्रकार के सवाल हो, या एक कुछ पौधे लगाने हैं, एक पंक्ति में उतने पौधे लगाने हैं जितनी पंक्तियों की संख्या है। इस तरह के जो भी सवाल आपके सामने आए तो उसमें आपने सीधा उस संख्या का वर्गमूल निकाल देना है। यह संख्या हमारे पास दो हज़ार चार सौ एक है। अब दो हज़ार चार सौ एक है और इसका वर्गमूल हमने निकालना है। वर्गमूल के लिए मैंने आपको दो तीन मेथड बताए हुए हैं, तो वर्गमूल आप कोई भी मेथड लगा के वर्गमूल निकाल सकते हैं। जैसे मैं इसमें एक मेथड लगाऊंगा, ये कि हमने ये पेयर बना लिया, एक पेयर जीरो वन का बन गया, दूसरा पेयर जीरो फोर का बन गया। तो यहाँ आपने इसको ऐसे डिवाइड करना है, किससे, जो संख्या मैं यहाँ लिखूंगा उतनी बार इसको भाग जाएगा। जिस तरह से मैंने लिखा यहाँ पाँच, तो पाँच पे ही पाड़ा जाएगा, पाँचों पाँचों पच्चीस, पच्चीस इससे ज़्यादा हो जाएगा, चौबीस से, इसलिए पाँच से कम करें, पाँच से कम चार है और चार बार ही जाएगा, क्योंकि ये संख्या और ये संख्या सेम होती है, एक जैसी होती है। तो चार चौके सोलह, और सोलह जब इस चौबीस में से घटाएंगे हम तो आठ बच गए, और इसमें आगे पूरा पेयर उतरता है, जोड़ा उतरता है, यानी कि जीरो वन उतरेगा, और इस संख्या का डबल यहाँ लिखा जाएगा, और यहाँ एक अंक और आना है, उसका स्पेस छोड़ के लिखना है। अब जो हम यहाँ लिखेंगे उतनी बार पढ़ा जाएगा, उतनी बार इसकी टेबल ले जाएंगे हम। जिस तरह से यहाँ मैंने लिखा नाइन, तो नाइन बार ही जाएगा, एट लिखूंगा तो एट बार ही जाएगा। अब जैसे नाइन लिखा मैंने तो नाइन नौ निमा इक्यासी, असल आठ लग गए, और नौ अठे बहत्तर और आठ अस्सी, तो ये भाग हमारा पूरा हो गया। और इसका वर्गमूल क्या आया, फोर्टी नाइन।
अब उस कक्षा में पूछा क्या गया है, कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। उस कक्षा के 49 एक स्टूडेंट थे। कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या 49 आई। और यदि इसमें आगे एक लाइन जोड़ के ये भी आपसे पूछ लिया जाए, बताओ प्रत्येक बच्चे ने कितने रुपए चंदा दिया, तो हाँ वो भी आ जाएगा 49, क्योंकि 49 और 49 की गुणा होके ही 2401 बना है। आठवां क्वेश्चन है, एक बाग में 2025 पौधे इस प्रकार लगाए जाने हैं कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे हों जितनी पंक्तियों की संख्या हो। पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये भी उसी प्रकार का क्वेश्चन है। इसमें भी हमने क्या करना है, 2025 का वर्गमूल निकालना है। और वर्गमूल निकालने के आपके पास दो या तीन मेथड है, किसी भी मेथड से आप वर्गमूल निकाल सकते हैं। ये भाग विधि मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो भाग विधि में हम पहले हम पेड़ बनाते हैं और पेड़ बनाते हैं इकाई की तरफ से। अगर आप संख्या की तरफ मुंह करके खड़े हैं तो राइट हैंड की तरफ से पेड़ बनाओ, पहले ये बनेगा फिर ये बनेगा, इस प्रकार से इस साइड से पेड़ बनाने शुरू करते हैं। यहाँ पेड़ जरूर बनेगा, एक अंक इधर बच सकता है, इधर नहीं, ये ध्यान रखना। अब यहाँ चार, चार चौके सोलह, क्योंकि अगर पांच मैं लूंगा यहाँ और पांच बार ही टेबल जाएगी तो पाँचों पाँचों पच्चीस ज्यादा हो जाएगा, इसलिए चार लेना पड़ेगा। बच गया चार, उतारना इसमें पेड़ है पच्चीस और इसका डबल करके यहाँ लिखना है, दो से गुणा करके दो चौके आठ, एक अंक की यहाँ स्पेस छोड़ देना है, उसकी जगह छोड़ देनी है। अब जो अंक यहाँ आएगा वही इतनी बार इसकी टेबल जाएगी। देखिए कितना आएगा वो आप रफ पे करके देख सकते हैं कितना आएगा। जिस तरह से चार अगर मैं चेक करूं चार आएगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ चार लिखूंगा तो ऊपर भी चार लिखूंगा, चार चौके सोलह या पाँच है तो चार इसका मतलब नहीं आएगा। अगर मैं पाँच करूं यहाँ और पाँच करूंगा तो पाँच ही आएगा, पाँचों पाँचों पच्चीस, असल लग गए चार दो और पाँच अठे चालीस और दो बयालीस, तो ये इसका वर्गमूल फोर्टी फाइव आ गया। और इस तरह के सवालों में मैंने बताया कि वर्गमूल ही निकालना है। अब जो आपसे पूछा गया है वो आंसर फोर्टी फाइव है। क्या पूछा गया? पंक्तियों की संख्या बताइए कितनी है, फोर्टी फाइव है। और आगे पूछा प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या बताइए, वो भी फोर्टी फाइव है। तो इसलिए आप दोनों उत्तर यहाँ लिख सकते हैं कि पंक्तियों की संख्या 45 और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या ये भी 45। एक पंक्ति में 45 पंक्ति हैं और एक पंक्ति में 45 पौधे हैं। जब इन दोनों की गुणा करेंगे कुल पौधे निकालने के लिए 45 गुणा 45 करेंगे तो 2025 आ जाएगा। तो इस तरह के सवालों में आप वर्गमूल ही निकालें। नाइन्थ क्वेश्चन है, वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो 4, 9 और 10 प्रत्येक से विभाजित हो जाए। अब 4, 9, 10 ऐसी संख्या हमने ढूंढनी है जो इन तीनों से भाग हो जाए। पहला काम हमारा इस क्वेश्चन में ये है, वह कौन सी संख्या है जो इन तीनों संख्याओं से भाग हो जाए, वो होती है इन तीनों का लघुत्तम, एलसीएम ऑफ दीज नंबर्स। तो लघुत्तम कैसे निकालते हैं? लघुत्तम निकालने की विधि आपको पता है, उस विधि से हम पहले इनका लघुत्तम निकालें, क्योंकि लघुत्तम वह सबसे छोटी संख्या होती है जो इन तीनों से भाग हो जाएगी। तो लघुत्तम के लिए हम ऐसे करेंगे, इसको 2 से डिवाइड करें, 2 दूनी 4, ये डिवाइड नहीं होता, जो नहीं होता वो एज इट इज लिख देंगे, और 2 5 10। अब इनमें हम देखें 2 9 और 5, इनमें किससे भाग होती है? ये 2 से होती है, ये 2 से नहीं होती, ये नहीं होती, ये 9 से होती है या 3 से की, ये 3 से नहीं होती, ये 3 से नहीं होती। तो एक तो ये तरीका है कि अब इसमें और भाग देने की आवश्यकता नहीं है, हम इनकी गुणा कर लें। 2 गुणा 2 गुणा 9 और गुणा 5, 9 पंजे पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे और नब्बे दूनी एक सौ अस्सी एक ऐसी संख्या है जिसको 4 भी पूरा भाग कर देगा, 9 भी पूरा भाग कर देगा, 5 और 10 भी पूरा भाग कर देगा। लेकिन हमने बतानी क्या है, वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। वर्ग संख्या यानी कि ये वर्ग संख्या होनी चाहिए 180, जबकि 180 पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, यानी कि 180 का पूरा वर्गमूल नहीं निकाल सकते। अब इसमें इससे पहले हमने पांचवा क्वेश्चन किया था जिसमें ये था, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे गुणा करने पर वो संख्या पूर्ण वर्ग बन जाए। अब इसमें भी वही अगर फार्मूला मैं अप्लाई करूं कि वह छोटी से छोटी संख्या बताइए जो इसको गुणा करने पर ये संख्या पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए, क्योंकि हमने पूर्ण वर्ग ही बतानी है वर्ग संख्या, तो इसलिए इसका दोबारा से उसी पैटर्न पर आइए जो हमने वो किए थे, इसके दोबारा से अभाज्य गुणनखंड करते हैं। दो नी में अठारह जीरो, फिर दो से करो दो चौके आठ और दो पाँच दस, फिर तीन से करें तीन नीम तीन एकम तीन और तीन पाँच पंद्रह, फिर तीन से करेंगे तीन पाँच पंद्रह, फिर पाँच से करेंगे ये आ गया। अब क्योंकि हमने इसको पूर्ण वर्ग बनाना है, वर्ग संख्या बनाना है, वर्ग संख्या बनाने के लिए ये तो इसका पेयर बन गया, दूसरा पेयर ये बन गया, एक पेयर और चाहिए हमें, तब ये पूर्ण वर्ग संख्या बने। और वो संख्या क्या चाहिए, पांच चाहिए। तो हम लिख सकते हैं 180 गुणा पांच और कर दें हम, अगर 180 को पांच से और गुणा कर दें तो फिर ये पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी जीरो और पाँच आठ चालीस, चार और पाँच एवं पाँच और चार नौ। अब 900 जो है वो ऐसी संख्या है जो पूर्ण वर्ग भी है, ये लिखे ना पूर्ण वर्ग, यानी कि वर्ग संख्या को हम कहते हैं पूर्ण वर्ग संख्या। ये वर्ग संख्या भी है क्योंकि इसका वर्गमूल तीस हो जाएगा, और सबसे छोटी भी है जो इन तीनों से डिवाइड भी हो जाए, चार नौ और दस, क्योंकि 180 इन तीनों से डिवाइड होती है। 180 को आप किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई कीजिए, गुणा कीजिए, 180 को कितनी संख्या से गुणा करते रहो आप, वो संख्या चार नौ और दस से जरूर भाग होगी। इसलिए हमने इसको पांच से गुणा करी है, 900 आ गया, 900 जरूर पांच से भाग गुणा करने के बाद 900 चार नौ और दस से जरूर भाग होगी। तो इसलिए अब ये जो सबसे छोटी वर्ग संख्या वो 900 है, तो हम लिख सकते हैं अब इस संख्या 900 है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये टेंथ क्वेश्चन है, ये भी इसी टाइप का क्वेश्चन है जैसे हमने नाइन्थ किया है। वो है सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रत्येक आठ, पंद्रह और बीस से विभाजित हो जाए। अब आठ, पंद्रह, बीस, हमने पहले इसका एलसीएम निकालना है। एलसीएम निकालना है तो हम पहले इसको दो से भाग कर लें। दो चौके आठ, ये भाग नहीं होता, इसको ऐसे ही लिख दिया, और दो ढाई बीस, उसके बाद फिर दो से कर दो, दो दूनी, ये भाग नहीं होता, इसको ऐसे ही लिख दिया, और दो पाँच। इसके बाद हम फिर पाँच से कर दें, ये भाग नहीं होता पाँच से, ये एज इट इज लिखना है, पाँच दिए पंद्रह और पाँच एकम पाँच। अब यहाँ अगर इसको मैं देखूं, इसके अभाज्य जो गुणनखंडन है, दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा दो और गुणा तीन, ये, और यदि इसके मैंने पेयर बनाने हैं तो देखिए पहले इसकी गुणा कीजिए, दो तिया छः, छः पंजे तीस, तीस दूनी साठ दूनी एक सौ बीस ऐसी संख्या है जो इन तीनों से भाग हो जाएगी। अब एक सौ बीस हमारा उत्तर नहीं है क्योंकि हमने बताना है वो पूर्ण वर्ग संख्या भी हो, ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है एक सौ बीस, वर्ग संख्या नहीं है एक सौ बीस, यानी कि स्क्वायर नंबर नहीं है। तो एक सौ बीस को वर्ग संख्या बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इनके पेयर बनाएंगे। जैसे ये पूरा पेयर बन गया और कोई पेयर बनता नहीं, तो इसका मतलब हमने एक पाँच चाहिए, एक दो और चाहिए, एक तीन और चाहिए, तब इसके पेयर बने। यानी कि अर्थात पूरे जोड़े बनाने के लिए, जोड़े का मतलब है पेयर बनाने के लिए, पूरे जोड़े बनाने के लिए हमने एक सौ बीस को पाँच गुणा दो और गुणा तीन से गुणा करनी चाहिए, से गुणा करनी चाहिए। अब कर दें तो एक सौ बीस को इनसे गुणा, इनके पाँच दूनी दस या तीस से गुणा कर दें तो वो हमारी अभीष्ट संख्या आ जाएगी। अभीष्ट संख्या जो होगी वो होगी एक सौ बीस और गुणा तीस, ये होगी बारह तिया छत्तीस सौ। तो ये हमारा इसका आंसर। तो इस एक्सरसाइज में इतने ही क्वेश्चन है, ये एक्सरसाइज समाप्त। तो इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। प्रैक्टिस करते रहिए, practice makes a man perfect. अगर आप में से किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, ताकि भविष्य में आने वाले सभी वीडियोज और नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Okay, thank you.